दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को supriyaeducationhub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम लोग क्या बात करेंगे, देखिए मैं आज के वीडियो में कुछ सेशन 2020 से 2023 और सेशन 2019 से 2022 के बारे में कुछ बातें करने वाली हूँ। देखिए आज कोई अपडेट नहीं देने वाली हूँ, तो जो भी ये स्टूडेंट अपडेट सोच के ये वीडियो को वीडियो को क्लिक किए है और वीडियो देख रहे हैं तो वो स्टूडेंट मत देखिए। मैं बस ऐसे ही कुछ बताने वाली हूँ, आप लोग सुन लीजिए। अगर आप लोगों को पसंद आएगा तो फॉलो कीजिएगा, नहीं तो नहीं कीजिएगा। उससे पहले आप लोग अगर चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इस चैनल पे मैथमेटिक्स ऑनर्स की क्लासेस प्रोवाइड करवाई जाती है, तो आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। ओके, और क्या बता दूं, और इस चैनल पे भी बहुत कुछ होता है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाइए या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर लीजिए क्या क्या होता है, सब पता चल ही जाएगा आप लोगों को। ओके, तो आज के वीडियो में मैं क्या बताने वाली हूँ, क्योंकि देखिए आप सभी को पता है सेशन 2020 से 2023 का एग्ज़ाम ऑब्जेक्टिव होगा या सब्जेक्टिव अभी तक फाइनलाइज्ड नहीं किया गया हुआ है। ओके, सभी अपने अपने मन से बोल रहे हैं, जो भी मर्जी कर रहा है, लेकिन कुछ भी यूनिवर्सिटी के तरफ से फाइनलाइज्ड नहीं किया गया हुआ है। तो मैं आप लोगों को कुछ सजेशन देने वाली हूँ। इससे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूँ, अगर आप लोग टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन नहीं है तो टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए। देखिए टेलीग्राम ग्रुप में कुछ सेटिंग, जैसे टेलीग्राम चैनल था एक और एक टेलीग्राम ग्रुप था, तो मैं किसी और को एडमिन बना दी थी, उसमें पता नहीं क्या सेटिंग हो गया है, जिस वजह से आप लोग अगर मैसेज कीजिएगा उसमें तो लिखता है ऐड टेन मेंबर, मतलब ऐसे ही करके कुछ लिखता है। ओके, तो मैं उसमें writing message is not allowed वाला फंक्शन कर दी हूँ ताकि किसी को कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा, उसमें मैसेज करना ही मतलब कि बंद करवा दी हूँ। ओके, कुछ कुछ हो गया हुआ है। ओके, और मैं ग्रुप बूस्टर को, मत ग्रुप बूस्टर है कुछ, उसको मैं ऐड की थी ताकि कोई भी अपने वीडियोज़ का लिंक उस पर शेयर ना कर पाए, क्योंकि सभी स्टूडेंट जो है ना, मतलब कि बहुत सारे लोग उस पर अपना लिंक शेयर करके प्रमोशन करवाना चाहते थे अपने वीडियो का, इसलिए मैं उसको ऐड की थी और पता नहीं क्या क्या हो गया, इसलिए मैं उसमें writing message is not allowed कर दी हूँ। तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में मैसेज नहीं कर सकते हैं। ओके, ज्वाइन हो जाइए, मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन वगैरह देती रहती हूँ। जैसे अभी मैं जो वीडियोज़ बना रही हूँ, जो इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ, वो मैं पहले ही टेलीग्राम ग्रुप में दे चुकी हूँ। तो अगर आप लोग टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो रहेंगे तो आप लोगों को पहले ही सभी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चलिए, जैसा कि हम लोग बात कर रहे थे सेशन 2020 से 2023 का पार्ट वन का एग्जाम ऑब्जेक्टिव होगा या सब्जेक्टिव अभी तक फाइनलाइज नहीं किया गया हुआ है। तो क्या करें, हम लोग नहीं पढ़े, पढ़ाई छोड़ दे क्या? जब, जब तक फॉर्म भरने का डेट आएगा, जब फाइनलाइज किया जाएगा उसके बाद पढ़ाई करेंगे।
तो देखिए ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। आप लोगों को करना क्या है, जैसे अगर आप लोग मैथमेटिक्स ऑनर्स के स्टूडेंट हैं, बेसिकली मैं मैथ्स की टीचर हूँ तो मैं मैथ्स के बारे में आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से बता सकती हूँ। तो देखिए जैसे कि आप लोग मैथमेटिक्स ऑनर्स पेपर वन की बात करें तो सबसे पहले सेट थ्योरी है। तो आप लोग सेट थ्योरी को बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए। यूट्यूब पे आप लोग सर्च कीजिएगा सेट थ्योरी, बहुत सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे, आप लोग वहाँ से पढ़ लीजिए। उसके बाद आप लोगों को सब्जेक्टिव वाला QuestionBank है उसको भी बना लेना है। ओके, तो देखिए आप लोग कैसे पढ़ाई कर सकते हैं। देखिए आप लोग को पहले सबसे पहले तो सेट थ्योरी पढ़ना है। तो सेट थ्योरी में आप लोग यूट्यूब पे किसी वीडियो का किसी का वीडियो देख लीजिएगा। यूट्यूब पे सेट थ्योरी का एक वन शॉट रिवीजन मिल जाएगा किसी का, आप लोग वहाँ से पढ़ लीजिएगा, या फिर मैं ही वन शॉट रिवीजन प्रोवाइड करवा दूंगी। ओके, मैं नहीं करवा पा रही हूँ क्योंकि देखिए उसमें वीडियो को अपलोड करने में कम से कम अगर मैं वन शॉट रिवीजन बनाऊंगी तो एक घंटा में पूरा रिवीजन करवाऊंगी और उसको अपलोड करने में बहुत सारा नेट लगता है। मैं आप लोगों को बीस पच्चीस मिनट का ही वीडियो बना के अपलोड करती हूँ जिसमें मेरा सारा नेट ख़त्म हो जाता है और पूरे दिन ऐसे ही मोबाइल के साथ रहना पड़ता है। ओके, तुरंत नेट ख़त्म हो जाता है, इस वजह से मैं इतना लंबा वीडियोज़ नहीं आप लोगों को अपलोड कर पाती हूँ। ओके, और भी बहुत दो चार प्रॉब्लम है, एक प्रॉब्लम तो है नहीं। तो देखिए मैं कोशिश करूँगी, लेकिन कोशिश भी कैसे कर सकती हूँ, वन शॉट रिवीजन मैं बीस पच्चीस मिनट का ही वीडियोज़ प्रोवाइड करवा सकती हूँ, उससे ज़्यादा का मैं आप लोगों को नहीं करवा सकती हूँ। ओके, तो देखिए आप लोग पहले वन सेट थ्योरी पढ़ लीजिएगा अच्छे से। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, उसके बाद देखिए एग्जाम ऑब्जेक्टिव होगा या सब्जेक्टिव आप लोगों को नहीं पता है, लेकिन अगर आप लोग सब्जेक्टिव पढ़ लेते हैं तो आप लोग मतलब कि आप लोग अच्छे से सेट थ्योरी को पढ़िए, दिमाग में ये बिल्कुल भी मत रखिए एग्जाम सब्जेक्टिव होगा या ऑब्जेक्टिव होगा। ओके, आप लोग ऐसे दिमाग में रख सकते हैं कुछ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव के आएंगे, कुछ क्वेश्चन सब्जेक्टिव के आएंगे, तो मुझे अच्छे से पढ़ना है ताकि मैं दोनों क्वेश्चन को अच्छे से बना सकूं। देखिए ये कुछ यूनिवर्सिटी की तरफ से नहीं बोला गया हुआ है किसी मतलब कुछ ऑब्जेक्टिव भी आएंगे कुछ सब्जेक्टिव भी आएंगे। मैं मतलब कि आप लोग को अपने दिमाग में ऐसा रखना है ताकि आप लोग सब्जेक्टिव पढ़िएगा तो उस समय हाँ आप लोग ये सोचिएगा हाँ ये एग्जाम में आ सकता है तो अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा, नहीं तो आप लोग सोचिएगा ये तो सब्जेक्टिव है, प्रूफ है, ये तो आएगा नहीं एग्जाम में, छोड़ो हटाओ इसको। लेकिन नहीं, आप लोग पढ़ लीजिए उसको भी प्रूफ को, क्योंकि देखिए अगर आप लोगों का एग्जाम सब्जेक्टिव होता है तो वही चीज़ प्रूफ करने के लिए आता है, और अगर एग्जाम ऑब्जेक्टिव होता है तो आप लोगों का जो है ना वही रिजल्ट सीधा पूछ लिया जाता है। मैं आप लोगों का सेशन दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन देखी हूँ और मैं सॉल्व भी करवाई हूँ, तो मुझे अच्छे से पता है क्या कैसे पूछा जाता है। तो आप लोगों का ये सजेशन, ये पूछना मतलब कि ये पूछते हैं पढ़ाई सब्जेक्टिव करें या ऑब्जेक्टिव, क्योंकि यूनिवर्सिटी तो फाइनलाइज कर नहीं रहा है। ओके, और अगर वो अचानक कुछ दिन मतलब एक मंथ पहले करता है तो फिर इतना जल्दी अच्छे से तैयारी भी नहीं हो पाएगा। आप सभी को पता है, आप सभी ये भी सोच रहे हैं भाई ऑब्जेक्टिव ले या सब्जेक्टिव जो भी ले फाइनलाइज तो कर दे ताकि हम लोग अच्छे से पढ़ाई कर सके। ओके, तो।
अब ये तो यूनिवर्सिटी ही कर सकता है, हम मैं तो आप लोगों को सिर्फ अपडेट दे देती हूँ, मतलब जो यूनिवर्सिटी करता है वो। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, तो आप लोग कीजिए क्या, आप लोग अच्छे से सभी सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़िए। अगर आप लोग सब्जेक्टिव पढ़िए, क्योंकि सब्जेक्टिव इसलिए पढ़िए क्योंकि अगर आप लोग सब्जेक्टिव पढ़ते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से और एग्जाम सब्जेक्टिव ही होता है तो आप लोग सोचिए खुश हो जाइएगा, क्योंकि मैं आप लोगों ने तो सब्जेक्टिव ही पढ़ा था और एग्जाम भी सब्जेक्टिव हुआ तो आप लोग को खुश होना स्वाभाविक बात है। अगर एग्जाम ऑब्जेक्टिव ले लेता है तब तो टेंशन की कोई बात ही नहीं है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव बहुत ही ईजी होता है, आप लोग आसानी से कर लीजिएगा। अगर सब्जेक्टिव पढ़ लिए तो फिर ऑब्जेक्टिव तो लिया तो आप लोग खुश हो जाना चाहिए, वाह ऑब्जेक्टिव एकदम ईजी है, तुरंत हो जाएगा, ऐसे करके। मतलब आप लोग एग्जाम सब्जेक्टिव हो या ऑब्जेक्टिव, दोनों में आप लोग खुश ही रहिएगा अगर आप लोग सब्जेक्टिव की अच्छे से तैयारी करते हैं तो। तो मेरा सजेशन बस इतना ही है, आप लोग सब्जेक्टिव का बहुत ही अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए। अगर सब्जेक्टिव कर लेते हैं और एग्जाम सब्जेक्टिव होता है तो आप लोग खुश हो जाइएगा। अगर आप लोग सब्जेक्टिव की तैयारी करते हैं, एग्जाम ऑब्जेक्टिव होता है तो और ज़्यादा खुश हो जाइएगा। चलिए इतना बड़ा बड़ा पढ़े थे, आ, बस मतलब कि इतना ऐसा थोड़ी है अगर पढ़ लिए तो कहीं नुकसान करेगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। कुछ भी पढ़ने से नुकसान नहीं होता है। आप लोग ऑब्जेक्टिव में भी उसका हेल्प कर पाइएगा जो सब्जेक्टिव में सभी कंसेप्ट को सीखे रहिएगा। ओके, तो ये तो मैं बात बता दी सेशन 2020 से 2023 के बारे में। आप लोगों को क्या पढ़ना है, आप लोगों को सब्जेक्टिव पढ़ना है जब तक फाइनलाइज नहीं होता है, मतलब कम से कम QuestionBank को आप लोग बना लीजिए। अगर QuestionBank का सोल्यूशन चाहते होंगे सब्जेक्टिव वाला तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। अगर मैं QuestionBank का सोल्यूशन अभी आप लोगों को करवा दूँ तो सेशन 2020 से 2023 और सेशन 2021 से 2024 दोनों स्टूडेंट के लिए फ़ायदा हो जाएगा। ओके, क्योंकि उन लोगों का तो फाइनल है, सब्जेक्टिव ही होगा, और एग्जाम सब्जेक्टिव हो और QuestionBank को सॉल्व नहीं करके जाए, ये तो सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होगी। QuestionBank तो मस्ट है, आप लोगों को सॉल्व करना ही पड़ेगा। ओके, तो चलिए ये तो बात कर ली हम लोग सेशन 2020 से 2023 के बारे में, और बात कर लिए सेशन 2021 से 2024 के बारे में। अब बात करेंगे हम लोग सेशन 2019 से 2022 के बारे में। तो देखिए सेशन 2019 से 2022 के जो भी फिजिक्स ऑनर्स और केमिस्ट्री ऑनर्स के स्टूडेंट हैं उन लोगों का मैथ्स सब्सिडरी होता है, उन लोगों को पता है बहुत ही अच्छे तरीके से। तो मैं मैथ्स सब्सिडरी पार्ट टू का QuestionBank सॉल्व करवा रही हूँ, 2020 का डिफरेंशियल कैलकुलस करवा दी हूँ। अब मैं 2019 का डिफरेंशियल कैलकुलस करवाऊंगी, उसके बाद सभी चैप्टर का डिफरेंशियल कैलकुलस करवा लूँगी। डिफरेंशियल कैलकुलस कंप्लीट हो जाने के बाद इंटीग्रल कैलकुलस की तरफ मूव करेंगे। तो मतलब फिजिक्स ऑनर्स, केमिस्ट्री ऑनर्स वालों के लिए तो बहुत ही खुशखबरी की बात है, मैथमेटिक्स सब्सिडरी का पूरा QuestionBank सॉल्व करवाया जा रहा है। तो चलिए अब तो मैथमेटिक्स ऑनर्स वाले स्टूडेंट गुस्सा हो जाएंगे क्योंकि मेरे हम लोग के लिए तो कुछ हो ही नहीं रहा है। क्योंकि देखिए मैं किसी एक के लिए वीडियो डालती हूँ, किसी दूसरे के लिए नहीं, तो कोई दूसरे गुस्सा हो जाते। लेकिन मैं क्या करूँ, मेरे पास जो नेट रहेगा मैं उतना का ही तो वीडियो आप लोग को बना के अपलोड कर सकती हूँ ना, आप लोग भी समझ सकते हैं। ओके, और आप लोग एडवर्टाइजमेंट भी नहीं देखते हैं जो यूट्यूब वीडियो से उतना इनकम आएगा। ओके, एक वीडियो पे मुश्किल से कोई वीडियो पे दो रुपया, कोई वीडियो में तीन रुपया, अर्निंग होता है। तो ये <laughs> सब ये तो हटाइए, ये सभी बात हटाइए। तो चलिए हम लोग बात क्या कर रहे थे, हम लोग बात कर रहे थे सेशन 2019 से 2022 के मैथमेटिक्स ऑनर्स के बारे में। तो देखिए आप लोगों का रियल एनालिसिस लगभग कंप्लीट है, थोड़ा बहुत टॉपिक मैं नहीं बताई थी, लेकिन लगभग टेलर्स थ्योरम को प्रूव करना, लैंग्वेज थ्योरम को प्रूव करना, ये सभी कुछ मैं बता दी हुई हूँ। और QuestionBank जाके देखिएगा तो ये सभी क्वेश्चन भी बहुत सारा पूछा गया हुआ है, एक दो टॉपिक मैं नहीं बताई हुई हूँ, ओके, लेकिन मैं मैक्सिमम टॉपिक आप लोगों को रियल एनालिसिस में बता चुकी हूँ। और इनफाइनाइट सीरीज भी लगभग कंप्लीट है, सिर्फ तीन टेस्ट बाकी है, तीन टेस्ट के बाद क्लास खत्म हो जाएगा। मैं कोशिश करूँगी तीन क्लास और आप लोगों को इनफाइनाइट सीरीज का प्रोवाइड करवाऊँ, उसके बाद मैं आप लोगों को इनफाइनाइट सीरीज कंप्लीट करके एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा की ओर मूव करेंगे। नहीं तो इनफ-, आप लोग बोलिएगा तो इनफाइनाइट सीरीज के QuestionBank को भी सॉल्व करवा दिया जाएगा। आप लोग के ही सजेशन के अकॉर्डिंग मैं काम करूँगी, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा इनफाइनाइट सीरीज कंप्लीट होने के बाद आप लोग एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा पढ़ने वाले हैं या फिर इनफाइनाइट सीरीज के QuestionBank को सॉल्व करने वाले हैं। ओके, आप लोग के ही आंसर पे डिपेंड, आप लोग के ही कमेंट के पे डिपेंड करेगा मैं आप लोग को क्या करवाने वाली हूँ। तो चलिए आज के वीडियो में मैं क्या बताई, आज के वीडियो में सेशन 2020 से 2023 के लिए क्या पढ़ना सही रहेगा, क्या नहीं पढ़ना सही रहेगा, ये सभी कुछ मैं आप लोगों को बता दी। ओके, ऐसे आप लोग जो स्टूडेंट है ना, तो आप लोग को पता है मतलब कि ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों में डिफरेंस होता है, दोनों को पढ़ने का तरीका अलग होता है। मुझे भी बहुत ही अच्छे तरीके से पता है क्योंकि मैं, मैं भी एक स्टूडेंट ही हूँ। ओके, तो आप लोग, मुझे पता है ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव एग्जाम होता है तो माइंड कुछ और, मतलब कि माइंड अलग तरीके से काम करता है, और सब्जेक्टिव रहता है तो अलग, क्योंकि सब्जेक्टिव रहता है तो हर एक क्वेश्चन के प्रूफ को याद करना होता है क्योंकि प्रूफ पूछा जाता है एग्जाम में, और ऑब्जेक्टिव होता है तो सिर्फ देखा जाता है अच्छा इसको करने पे ये आता है, बस ऐसे ही करके आगे पढ़ दिया जाए। मुझे पता है दोनों का पढ़ने का तरीका अलग अलग है, और फाइनल नहीं होने के कारण आप लोग भी परेशान हैं, मैं भी परेशान हूँ, क्योंकि मैं परेशान इसलिए हूँ क्योंकि मैं आप लोग के लिए वीडियोज़ नहीं बना पा रही हूँ, क्योंकि ऑब्जेक्टिव बनाना या सब्जेक्टिव इसलिए। ओके, तो जो भी बात था मैं आप लोगों को बता दी, आप लोग सब्जेक्टिव ही पढ़िएगा तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि कोई ठीक नहीं है, कुछ भी हो सकता है। ऐसे मैं बहुत सारे टीचर सबसे बात की हूँ तो बोल रहे हैं मोस्ट प्रोबेबली ऑब्जेक्टिव ही होगा। ओके, और बहुत से बात की हूँ तो बहुत बोल रहे हैं मोस्ट प्रोबेबली सब्जेक्टिव ही होगा, तो मैं कुछ बोल ही नहीं सकती ऑब्जेक्टिव होगा या सब्जेक्टिव होगा, क्योंकि ये तो यूनिवर्सिटी के फैसले पे डिपेंड करेगा। ओके, हम लोग पे डिपेंड नहीं करेगा। मेरा तो काम है बस जो वो बोलेगा यूनिवर्सिटी वो मैं आप लोगों को बता दूंगी। ओके, और कोई भी टीचर भी आप लोगों को नहीं बता सकते इसका आंसर, क्योंकि अभी फाइनल ही नहीं है तो कैसे बताएंगे। जो सजेशन होगा वो सजेशन दे सकते हैं, तो मैं आप लोग को अपना सजेशन दे दी हूँ। सेशन 2020 से 2023 के बारे में भी सजेशन दे दी हूँ, सेशन 2019 से 2022 का भी, और सेशन 2021 से 2024 का भी। इस वीडियो में तीनों सेशन के लिए इन्फॉर्मेशन था, तो आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद नहीं आया है, दो चार स्टूडेंट को पसंद नहीं आएगा ये वीडियो, ये भी मुझे पता है। ओके, तो नहीं आएगा तो नहीं आएगा, मैं क्या कर सकती हूँ। ओके, तो ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। चलिए, thanks for watching my video and thanks for coming supriyaeducationhub. Okay bye, take care, पढ़ाई करते रहिएगा, all the best for your next exam. चलिए, थैंक यू, बाय।